हेलो एवरीवन, एक बार फिर स्वागत है आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल पर। तो फ्रेंड, जैसा कि आप थंबनेल पे देख ही चुके हो, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे जीके के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो मिले आपको आगामी HP JBT commission, SI conductor, JYT post code नौ सौ पैंसठ, पंचायत ऑडिटर, पटवारी और वेरियस एग्ज़ाम जो आने वाले समय में कंडक्ट किए जाने हैं, उन सभी एग्ज़ाम में ये क्वेश्चन जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आपने करना क्या है, इन क्वेश्चंस के शॉर्ट फॉर्म में नोट्स ज़रूर बना लेने हैं, क्योंकि रिवीजन के टाइम ये क्वेश्चंस आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स, आप मुझे Instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। Instagram आईडी का जो लिंक है वो मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आप चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें, ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, वीडियो को शुरू करते हैं। इस वीडियो का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट है, इसमें बोला गया कि राइडर कप किस खेल से संबंधित है। Ryder Cup is related to which sports, काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो राइडर कप जो है वो आपको पता है ये गोल्फ से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। Ryder Cup is related to golf, option A इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। इसी तरह इससे रिलेटेड जो क्वेश्चन है वो एग्जाम में पूछे गए थे, जैसे जीव मिल्खा सिंह, ये आपने याद रखना है। जीव मिल्खा सिंह जो है वो किस खेल से संबंधित है, तो जीव मिल्खा सिंह जो है वो गोल्फ से संबंधित है। अगर सिंपल आपसे मिल्खा सिंह पूछा जाए, जिन्हें फ्लाइंग सिख के नाम से भी जाना जाता है, वे एथलेटिक्स से संबंधित, ये आपने याद रखना है। तो ये एक मिल्खा सिंह और जीव मिल्खा सिंह जो है वो ये अलग-अलग हैं, ये आपने कंफ्यूज नहीं होना है। जीव मिल्खा सिंह का जो संबंध है वे गोल्फ से है, जबकि मिल्खा सिंह का जो संबंध था वे एथलेटिक्स से था, जिन्हें फ्लाइंग सिख के नाम से भी जाना जाता था। तो राइडर का खेल का जो संबंध है वे किस खेल से है, वे गोल्फ से है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। तिस्ता समझौता भारत और किस देश के बीच विवाद की जड़ है? तो तिस्ता समझौता, the Teesta treaty has become a one of contention between India है। तो तिस्ता समझौता जो है वो भारत और किस देश के बीच की बीच की विवाद की जड़ है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, बांग्लादेश जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तिस्ता समझौता जो है वो भारत और बांग्लादेश के बीच विवाद की जड़ है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं। निम्नलिखित में से कौन सी संस्था भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करती है? तो which one of the following institutions prepares the national income estimates in India? तो निम्नलिखित में से कौन सी संस्था जो है वो भारत में राष्ट्रीय आय का आकलन करती है? क्वेश्चन नंबर तैंतीस का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर ए है, केंद्रीय सांख्यिकी संगठन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सेंट्रल स्टैटिस्टिकल ऑर्गेनाइजेशन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए।
अगले प्रश्न में चलते हैं, संकल्प परियोजना किसके उन्मूलन से संबंधित है? तो संकल्प संकल्प परियोजना जो है, the project Sankalp is associated with the elimination of. तो संकल्प परियोजना जो है वो आपको पता है, इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, एच I we के उन्मूलन से ये संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, the project Sankalp is associated with the elimination of H I V. Option A इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, इसमें बोला गया कि भारत का कौन सा निकाय जो है वो बीमा क्षेत्र पर नियंत्रण करता है। Which body in India does the regulation of insurance sector. तो भारत में कौन सा निकाय जो है वो बीमा क्षेत्र पर नियंत्रण करता है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, I R D A जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इसका जो, इसकी जो फुल फॉर्म है वे आपकी insurance regulatory and development authority of India है, जबकि सेबी की जो फुल फॉर्म है वह security exchange board of India है, और सी आई आई की जो फुल फॉर्म है वे आपकी confederation of of India inclusions है। ये भी आपने याद रखना है। आरबीआई की फुल फॉर्म जो है वो आपकी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया है, जिसका हेडक्वार्टर जो है वो मुंबई में है। तो भारत में कौन सा निकाय जो है वो बीमा क्षेत्र पर नियंत्रण करता है? वे आपका I R D A करता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, जापान की संसद को क्या कहते हैं? Japan parliament is known as. तो जापान की संसद को डाइट कहा जाता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, Japan parliament is known as diet. अगले प्रश्न में चलते हैं, लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर कौन है? The first female speaker of Lok Sabha is. तो लोक लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर जो है वो कौन थी? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, मीरा कुमार जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये लोकसभा की प्रथम महिला स्पीकर थी। अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए कि भारत की प्रथम महिला राष्ट्रपति कौन थी, तो श्रीमती प्रतिभा पाटिल जो थी, प्रतिभा पाटिल जो थे वे भारत की पहली महिला राष्ट्रपति थी, जबकि भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री जो थी वो श्रीमती इंदिरा गांधी जी थी। अगले प्रश्न में चलते हैं, भीम क्या है? What is Bhim? तो भीम जो है वो आपको बताया एक पेमेंट ऐप है, एक भुगतान ऐप है, जिसकी जो फुल फॉर्म है वो आपकी भारत इंटरफेस फॉर मनी है। ये भी आपने याद रखना है। तो भीम क्या है? भीम एक भुगतान ऐप है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, सीसू मेला मनाया जाता है। तो सीसू मेला जो है, Sissu fair is celebrate celebrated by, तो सीसू मेला जो है वो आपका बौद्धों द्वारा मनाया जाता है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, शान और शाबू लोक नृत्य जो है वो किसे समर्पित है? The folk dance of Shan and Sabu is devoted to. तो शान और शाबू लोक नृत्य जो है वो किसे समर्पित हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर है बी है, बुद्ध जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। शान और शाबू जो लोक नृत्य हैं वे बुद्ध को समर्पित हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, प्रिया सॉफ्ट का जो संबंध है वे किससे है? Priya soft is related to, तो प्रिया सॉफ्ट का जो संबंध है वे पंचायत से है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, केंद्रीय आलू अनुस केंद्रीय चावल अनुसं अनुसंधान संस्थान जो है वो कहाँ पर अवस्थित है? Where is the central rice research institute located? तो केंद्रीय चावल अनुसंधान केंद्र जो है वही कहाँ पर स्थित है? एग्जाम में क्वेश्चन जो है वो कई बार पूछा गया है, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा अभी आपका ऑप्शन नंबर सी है। कटक जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है, जो कि उड़ीसा स्टेट में स्थित है। ये आपने याद रखना है, कटक जो है कहाँ पर स्थित है? उड़ीसा स्टेट में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। केंद्रीय चावल अनुसंधान संस्थान जो है वो कटक में स्थित है। जबकि अगर आपसे क्वेश्चन पूछा जाए केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र जो है, केंद्रीय आलू अनुसंधान केंद्र जो है वो आपका हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट शिमला में है, कुछ शिमला के कुफरी में है सेंट्रल पोटैटो रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है। और सेंट्रल राइस रिसर्च इंस्टीट्यूट जो है वो आपका कटक में है, जो कि उड़ीसा स्टेट में स्थित है। अगले प्रश्न में चलते हैं, रा, राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी स्कीम प्रारंभिक तौर पर चलाई गई थी। तो national rural employment guarantee scheme was launched initially in, तो नरेगा जो थी वो शुरुआत में कितने डिस्ट्रिक्ट में चलाई गई थी? तो वे 200 जिलों में चलाई गई थी। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर पैंतालीस पे चलते हैं। इसमें बोला कि निम्न में से निम्न में से किस राज्य की सर्वाधिक लंबी तटरेखा है? Which one of the following state has the longest coast line? तो निम्न निम्न में से किस राज्य की सर्वाधिक लंबी तटरेखा है? सबसे लंबी जो कोस्ट लाइन है वो किस स्टेट की है? तो वो आपकी पता है गुजरात की है। ऑप्शन नंबर है ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगर आपसे वर्ल्ड की पूछा जाए कि वर्ल्ड की, की किस देश की सबसे लंबी कोस्ट लाइन है, तो विश्व के जो सबसे लंबी कोस्ट लाइन वाला जो देश है वे आपका कनाडा है। ये भी आपने नोट कर लेना है, एग्जाम में कई बार एग्जाम पूछा गया है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, टिहरी बाँध निम्न में से किस नदी पर बना है? Tehri dam is built on which of the following river. तो टिहरी डैम जो है वो आपको पता है ये भागीरथी नदी पर बना है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, भारतीय कैबिनेट के प्रथम स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? Who was the first health minister in the Indian cabinet. तो भारतीय कैबिनेट के प्रथम स्वास्थ्य मंत्री कौन थे? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर सी है, राजकुमारी अमृत कौर जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। First health minister in the Indian cabinet वो कौन थी? वो श्री श्रीमती राजकुमारी अमृत कौर थी। अगले प्रश्न में चलते हैं, स्वांग तेगी नृत्य किस त्यौहार पर प्रस्तुत किया जाता है? The dance Suang Tegi is perform during the festival of. तो स्वांग तेगी नृत्य जो है वो किस त्यौहार पर प्रस्तुत किया जाता है? दीपावली के त्यौहार पर प्रस्तुत किया जाता है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर उनचास पे चलते हैं, शुद्ध जल का पीएच कितना होता है? What is the pH of a pure water. तो आपको पता होना चाहिए पीएच की जो फुल फॉर्म होती है वे क्या होती है? पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन। ये आपने याद रखना है, पीएच की जो फुल फॉर्म होती है वे आपकी पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन होती है, पोटेंशियल ऑफ हाइड्रोजन होती है। तो शुद्ध जल का जो पीएच होता है वे कितना होता है? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर बी है, सात जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, निम्न में से कौन सा उत्सव पौराणिक राजा बाली से घनिष्ठ रूप से जुड़ा हुआ है? तो which of the following festival is closely related to the legendary Bali. तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर ए है, ओणम जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, भारत का प्रथम राज्य जिसका निर्माण भाषागत आधार पर किया गया था, the first state in India which was created on linguistic basis. तो भारत का कौन सा राज्य है जिसका जो निर्माण था वह भाषा के आधार पर किया गया था या फिर भाषा के आधार पर गठित होने वाला भारत का पहला राज्य कौन है? तो वो आपका आंध्र प्रदेश है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर होगा वो आपका ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। आंध्र प्रदेश जो है वे भारत का प्रथम राज्य था जिसका निर्माण जो था वो भाषागत आधार पर किया गया था। अगले प्रश्न में चलते हैं, मछियाल झील जो है वो स्थित है, तो Machhiyal lake is located in, तो मछियाल झील जो है वो आपकी मंडी में स्थित है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, इंद्रहार दर्रा जो है वो अवस्थित है, तो Indrahar pass is located in, तो इंद्रहार पास जो है वो आपका धौलाधार श्रेणी में स्थित है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, बटरफ्लाई स्ट्रोक पद जो है वो किससे संबंधित है? The term butterfly stroke is related with. तो बटरफ्लाई स्ट्रोक का जो संबंध है वे किससे है? तो बटरफ्लाई टर्म जो है वह आपकी स्विमिंग से संबंधित है, तैराकी से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, सुनामी किसके कारण होती है? तो सुनामी ओरिजिनेट्स ड्यू टू, तो सुनामी जो है वो आपको पता है ये भूकंप के कारण होती है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, विश्व का सबसे गहरा महासागर जो है वह कौन सा है? The deepest ocean of the world is, तो विश्व का सबसे गहरा महासागर जो है वो कौन सा है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर ए है, पैसिफिक ओशन जो है ये विश्व का सबसे बड़ा और सबसे गहरा महासागर है। ऑप्शन डी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। क्वेश्चन नंबर 57 पे चलते हैं, भारतीय संविधान में न्यायिक पुनर्विलोकन की संकल्पना जो है वो किसके संविधान से ली गई है? The concept of judicial review in Indian constitution has been taken from the constitution of. तो भारतीय संविधान में न्यायिक पुनर्विलोकन की जो संकल्पना है वे किसके संविधान से ली गई है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर ए है, यूएसए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक जो है वो कौन बुलाता है? Who calls the joint session of the two houses of parliament. तो संसद के दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक है वे कौन बुलाता है? ये प्रधान राष्ट्रपति बुलाता है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। संसद के दोनों सदनों की जो संयुक्त बैठक बुला, बुला राष्ट्रपति बुलाता है और स्थगित भी राष्ट्रपति ही करता है, ये भी आपने याद रखना है। अगले प्रश्न में चलते हैं, पशुपतिनाथ मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है? The Pashupatinath temple is located at. तो पशुपतिनाथ मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है? वे नेपाल में स्थित है। नेपाल में कहाँ पर स्थित है? वो काठमांडू में स्थित है, ये भी आपने याद रखना है। तो पशुपतिनाथ मंदिर जो है वो कहाँ पर स्थित है? नेपाल के काठमांडू में स्थित है। अगले प्रश्न में चलते हैं, एपिसेंटर शब्द जो है वो किससे संबंधित है? The term epicentre is associated with. तो एपिसेंटर शब्द जो है वो आपका भूकंप से संबंधित है, अर्थक्वेक से संबंधित है। ऑप्शन नंबर ए जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, इसमें बोला गया कि हिमाचल प्रदेश का क्षेत्रफल कितने वर्ग किलोमीटर है? How many square kilometre is the area of Himachal Pradesh. तो हिमाचल प्रदेश का जो क्षेत्रफल है वह पचपन हज़ार छः सौ तिहत्तर वर्ग किलोमीटर है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है।
अगले प्रश्न में चलते हैं, भारत में रेल सेवा जो है वो कब आरंभ हुई थी? When did railway begin in India? तो भारत में रेल सेवा जो थी वो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को शुरू हुई थी। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। भारत में रेल सेवा जो थी वो 16 अप्रैल अठारह सौ तिरपन को आरंभ हुई थी। अगले प्रश्न में चलते हैं, ऊना जिले की पहाड़ियों का क्या नाम है? What is the name of hills of the Una district? तो ऊना जिला की पहाड़ियों का जो नाम है वे आपका शिवालिक है। ऑप्शन नंबर बी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी कौन सी है? Which is the longest river in Himachal Pradesh? तो हिमाचल प्रदेश की सबसे लंबी नदी जो है वो आपकी सतलुज है। यहाँ से क्वेश्चन जो है दो डिराइव होते हैं। अगर आपसे पूछा जाए कि हिमाचल प्रदेश की सबसे बड़ी नदी कौन सी है, वॉल्यूम वाइज जल घनत्व के हिसाब से देखा जाए तो सबसे बड़ी जो नदी है वे आपकी, सबसे बड़ी जो नदी है वे आपकी चिनाब है, ये आपने याद रखना है। और सबसे लंबी नदी जो है वो आपकी हिमाचल प्रदेश की वो सतलुज है। 320 किलोमीटर इसका प्रवाह क्षेत्र है, 320 किलोमीटर ये हिमाचल प्रदेश में बहती है। हिमाचल प्रदेश में मुख्यतः पांच नदियां बहती हैं, सतलुज, ब्यास, चिना, चिनाब, रावी और यमुना। इन पांचों नदियों में सबसे छोटी जो नदी है वह आपकी यमुना नदी है। अगले प्रश्न में चलते हैं, भारतीय संसद पर उग्रवादी हमला जो था वो कब हुआ था? टेररिस्ट अटैक कब हुआ था? When did terrorist attack on the Indian parliament? तो ये तेरह दिसंबर ही आपने याद रखना है, तेरह दिसंबर 2001 को भारतीय संसद पर आतंकवादी हमला हुआ था। ये क्वेश्चन भी एग्जाम में पूछा गया था। अगले प्रश्न में चलते हैं, चूड़ चांदनी क्या है? What is Chur Chandni? तो चूड़ चांदनी जो है वो आपको पता है एक चोटी का नाम है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न में चलते हैं, लीरा किस देश की मुद्रा है? Lira is the currency of which country? तो लीरा जो है वो आपको पता है ये इटली देश की करेंसी है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन में चलते हैं, किस जिला में एम्स का निर्माण होने जा रहा है? In which district AIIMS is begin constructed? तो एम्स का जो निर्माण है वे किस डिस्ट्रिक्ट में हो रहा है? वे आपका बिलासपुर में हो रहा है। ऑप्शन नंबर सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। इन एम्स की जो फुल फॉर्म है वो All India Institute of Medical Science है, ये भी आपने याद रखना है। और एम्स का जो निर्माण है वह हिमाचल प्रदेश के डिस्ट्रिक्ट बिलासपुर में हो रहा है। अगले प्रश्न में चलते हैं, ओलंपिक हॉकी टीम का नेतृत्व करने वाला पहला हिमाचली कौन था? Who was the first Himachali who lead the Olympic hockey team? तो ओलंपिक हॉकी टीम का नेतृत्व करने वाला पहला हिमाचली जो था वो कौन थे? वे चरणजीत सिंह थे। ऑप्शन नंबर ए सी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये डिस्ट्रिक्ट ऊना से संबंध संबंध रखते थे, ये भी आपने याद रखना है।
अगले प्रश्न में चलते हैं, हिमाचल प्रदेश के किस जिले में सबसे अधिक औद्योगिक इकाइयां हैं? In which district of Himachal Pradesh there are most industrial units? तो डिस्ट्रिक्ट सोलन जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। सोलन डिस्ट्रिक्ट में सबसे अधिक औद्योगिक इकाइयाँ हैं। अगले प्रश्न में चलते हैं, रावी नदी को किस संस्कृत ना, सांस्कृतिक नाम से जाना जाता है? Ravi river is known by which of the following cultural name? तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर ए है, इरावती जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। अगले प्रश्न प्रश्न में चलते हैं, कालका शिमला रेल ट्रैक पे कितनी सुरंगें हैं? कालका Shimla railway track consist of how many tunnels? तो कालका शिमला रेलवे ट्रैक पर कितनी सुरंगें हैं? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वह आपका ऑप्शन नंबर बी है, 103 जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। और सबसे लंबी जो सुरंग है वह आपकी बरडोग है जो कि सोलन में स्थित है। इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है, भारत की स्थलीय सीमा जो है वो किस देश से नहीं लगती है? The terrestrial boundary of India is not border with. तो भारत की जो स्थलीय सीमा है वह किस देश से नहीं लगती है? इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर है वो आपका ऑप्शन नंबर ए है, श्रीलंका जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। बाकी म्यांमार, भूटान और अफगानिस्तान के साथ भारत की स्थलीय सीमा जो है वो लगती है। तो फ्रेंड्स आज की इस वीडियो में बस इतना ही। आज हमने जी जी के के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन डिस्कस किए जो मिली आपको आगामी H P J T commission, S I conductor, J Y T post code नौ सौ पैंसठ, पंचायत ऑडिटर, पटवारी और वेरियस एग्जाम जो आने वाले समय में कंडक्ट किए जाने हैं, उन सभी एग्जाम में ये क्वेश्चन जो होंगे वो आपको काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगे। तो फ्रेंड्स आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। तो वीडियो को लाइक शेयर एंड कमेंट जरूर कर दें, चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कर दें और बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर दें ताकि मेरे आने वाली हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही। तो थैंक यू फ्रेंड्स।